चौधरी महिपाल सिंह नेताजी, जो दिल्ली प्रदेश के पूर्व सचिव रह चुके हैं, दिवंगत आत्मा चौधरी प्रेम सिंह के साथ इन्होंने कई दशक, 2 से 2.5 दशक काम तो किए ही, इसके साथ साथ जो समाज सेवा किया वो काबिल तारीफ होता था। अब इन्होंने कांग्रेस जैसी पार्टी को छोड़ के किसी और पार्टी में आए, इसके पीछे इनका क्या मजबूरी रहा हो वो हम इनसे जानेंगे।
मैं सबसे पहले आपके चैनल को मैं नमस्कार करता हूं, आपको धन्यवाद करता हूं, और आप जो कैमरामैन विश जी, विक्रम विश जी, और आप जो आर के सिंह जी, मैं आपका बड़ा तहे दिल से आभार प्रकट करता हूं कि आप हमारे यहाँ की आवाज़ बने हो और आवाज़ को आगे तक पहुंचाने का कार्य कर रहे हो। और मैं सदैव आपके साथ, आप जब भी हमसे पूछेंगे तो हम सच बात करेंगे, बनावटी कोई बात नहीं करेंगे, ये विश्वास दिलाते हैं। अब आपको जो पूछना है पूछें।
आप प्रदेश सचिव थे कांग्रेस पार्टी के, तब कांग्रेस के नाम से एक लहर थी पूरे हिंदुस्तान में, कांग्रेस के सिवा दूसरा कोई पार्टी दिखता नहीं था। इसके बावजूद पिछले एक दशक से आप कांग्रेस पार्टी को छोड़ के किसी अन्य पार्टी या कहा जाए आप पार्टी को ज्वाइन किया, आखिर इसमें आपका क्या मकसद रहा? kejriwal जी की नीति, दिल्ली सरकार का काम, या कौन सी ऐसी बातें दिखी या गुटबाजी दिखी आपको कांग्रेस में? ये आप खुद ही बताएंगे कि क्या समस्याएं थी जो कांग्रेस जैसी पार्टी को छोड़ के आपने आप पार्टी को ज्वाइन किया।
देखो, कांग्रेस पार्टी के अंदर सबसे बड़ी तो परिवारवाद बात थी, परिवारवाद था उनके अंदर, और दूसरे नंबर गुटबाजी इतनी ज़्यादा थी, अगर कोई काबिल आदमी है उसको नहीं बढ़ने देना और नाकाबिल को बिठा दिया करते थे। और उनको ये नहीं देखना था कि भाई क्या भला होगा क्या बुरा होगा, वहाँ अपने अपने को ही चुना जा रहा था। और कोई कार्य मतलब आपने देखा होगा कि किसी जो जैसे काबिल व्यक्ति वो है और बना किसी को रहे हो तो उससे तो नुकसान होगा ना दिल्ली का, या किसी भी राज्य का या भारत का, आप जहाँ भी काम कर रहे हो नुकसान है। तो हमने उनकी नीति को देख के कांग्रेस को छोड़ा था।
मैंने क्या देखा क्या नहीं देखा ये तो खंडन नहीं करना चाहूँगा महिपाल नेताजी, मैं तो आप पार्टी में भी देख रहा हूँ, प्रदेश में इस सरकार में जो भी मंत्रीगण हैं या विधायक हैं, सभी पे आरोप है, सबके सब एक एक करके जेल जा रहे हैं। कम से कम अब तो अमानतुल्लाह को लेके 43 विधायक पे एफआईआर हो चुका है। आप इस संबंध में क्या कहना चाहेंगे? ये पार्टी, आप पार्टी साफ सुथरी है या ये भी पार्टी और पार्टियों के तरह भ्रष्ट ही है?
जैसे कि आपने देखा होगा हरिद्वार नहाने जाते हैं लोग बाग, और हरिद्वार नहा के सारे के सारे एकदम पवित्र हो जाते हैं। तो बीजेपी तो हरिद्वार है, जो बीजेपी में जाएगा वो एकदम पवित्र हो जाएगा। अच्छा, चाहे वो कितना भ्रष्ट हो, चाहे उसने लोगों को मारा हो, घोटाले किए हों, चाहे उन्होंने बलात्कारी हो, वो सब के सब जो एकदम से आप देखोगे कि भाई वो सारे के सारे जो सही हो जाएंगे, हाँ पवित्र हो गए।
पवित्र हो गए। हाँ,
और अन्य किसी पार्टी में रहकर कोई भी है, चाहे कितना ही व्यक्ति बेचारे, जैसे हमारे यहाँ के विधायक है चौधरी सहीराम पहलवान जी, बेचारे बिल्कुल आपने देखा होगा नॉर्मल व्यक्ति है, आप भी जो न्यूज में है आपके सामने आती रहती है बातें, कभी कोई बनावट वाली बात नहीं है, और ऐसे लोग हैं। अच्छा, अब बात रही पार्टी की, पार्टी में हमारे kejriwal जी हैं, कभी कोई आज तक आरोप नहीं आया, आज तक उन्होंने कोई ऐसा विशेष पद नहीं लिया, वो सारे पे जो उनको बांट रखा है कार्यकर्ताओं को।
महिपाल नेताजी, आप बात को टाल गए।
जी।
मैं आपसे ये जानना चाहा, सत्येंद्र जैन जो बहुत साफ सुथरे ईमानदार हैं, पूरी पार्टी कहती थी, उसे भी बेल नहीं मिल रहा है। मनीष सिसोदिया पे बहुत बड़ा आरोप है, अमानतुल्लाह खान पे रिवॉल्वर और नोटों की गड्डी उनके दोस्तों के यहाँ प्राप्त हुआ, दोस्त ने कहा कि ये सब विधायक जी का है। मैं इन्हीं बातों पे जानना चाहूँगा कि अन्ना हजारे से निकली हुई पार्टी, जो अन्ना हजारे ने ये तक कहा चिट्ठी लिखकर कि kejriwal ने जो भी पार्टी बनाया है, ये पार्टी से मैं कहीं सहमत नहीं हूँ, ये भी पार्टी उन्हीं भ्रष्ट पार्टियों की तरह है जो और पार्टियां हैं। इस पे आप क्या कहना चाहेंगे, ये खुल के बताएं आप कि इतनी बड़ी बड़ी दागें आखिर कैसे लग रही है।
बात रही सत्येंद्र जैन जी की, सत्येंद्र जैन जी ईमानदार मंत्री हैं हमारे, ईमानदार पार्टी के कार्यकर्ता हैं, आज तक उन पर कोई आरोप नहीं लगा। और बात रही, कह रहे हो कि आप जमानत नहीं हो रही, आप ये कहना चाह रहे हो कि भाई जमानत क्यों नहीं हो रही? फिर
मैं व्यक्तिगत महिपाल नेताजी कुछ नहीं कह रहा हूं, आप मीडिया को बीच में ना घसीटें, आप अपनी सफाई से बेबाकी से अपनी बात कहें। कोर्ट बेल नहीं दे रही है, मैं क्यों कहना चाहूंगा दे रही है नहीं दे रही है।
देखो, मैं जितनी भी हमारे देश की संस्था है, जितने भी देश की संस्था जो काम कर रही है वो अच्छा काम कर रही है, मैं उनके पर कोई आरोप नहीं लगाना चाहता। लेकिन अब आप ये बताइए कि जो सत्येंद्र जैन जी को इतने दिन से बंद है, उनको जमानत देनी चाहिए, मंत्री हैं और एक कदावर जो एक व्यक्ति हैं, उनके लिए आपको पता जमानत जब होगी कि जब चार्जशीट जाएगी। अब ये चार्जशीट नहीं भेज रहे, अरे कोई आरोप साबित करो या चार्जशीट भेजो जब भी तो वो होगा। आप ये बताइए कि किसी को आप नाजायज आप दुखी कर रहे हैं, खाली सत्ता पाने के लिए डर चुके हैं ये, इनको लग रहा है कि अब देखो इनके हाथ से सत्ता जा रही है। गुजरात में भी हमारा बहुत अच्छा वो व्यक्तिगत तौर पे हमारी पार्टी का अच्छा प्रभाव हो रहा है। इनको लग रहा है कि दिल्ली में जो तो सरकार है ही है, पंजाब में भी है, गुजरात में भी बनाएंगे ये लोग। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि ये लोग डर चुके हैं, और तरह तरह के आरोप लगा रहे हैं। आपने देखा होगा कि हमारे आम आदमी पार्टी के पीछे इतनी बुरी तरह पड़ चुके हैं तो अगर कोई आम आदमी पार्टी के आदमी विधायक को अगर जुकाम भी हो गया और छींक दिया तो कहते हैं वायरस फैला रहा है, इस पर FIR करो।
मैं आपसे जानना चाहूँगा, सफाई व्यवस्था, स्ट्रीट लाइट, नगर निगम स्कूल, अन्य जो सुविधाएं मुहैया होती है निगम कोटे से, उसमें कोई कमी रह गई थी या वो पूरा कर दिए थे? इसके संबंध में आप बेबाकी से अपनी बात कहें ताकि क्षेत्र की जनता की भी बातें मैं आपको बता पाऊं।
नहीं, आप कमी की बात ना करें, ये हम ये पूछना चाहते हैं उन्होंने करा क्या। कोई भी कार्य किया हो तो तब तो पता लगे ना भाई ये कार्य किया। मेरी छोटी बहन जैसी हैं संजू जी, वो तो बेचारी पार्षद ही नहीं थी, पार्षद तो कोई और ही थे। बात रही ये कार्य जो है, हमें ये बताया जाए कि उन्होंने कार्य क्या किया, एक भी कार्य गिनवाया ना पूरे क्षेत्र में। भाई कमी तो जब बताएं, जब कुछ करेंगे तभी तो कमी निकलेगी, जब कुछ किया ही नहीं है तो कमी कमी है।
आप जब निगम का चुनाव होगा, पार्टी आपको चुनाव की जिम्मेवारी सौंपेगी, आपका पहला प्राथमिकता इस क्षेत्र में क्या होगा?
मेरा सबसे पहला प्राथमिकता होगी क्षेत्र में स्वास्थ्य, जो MCD के द्वारा स्वास्थ्य विभाग को चलाया जाता है, स्वास्थ्य पे देखा जाएगा, मलेरिया पे देखा जाएगा, और सफाई विशेष तौर पे हम जो यहाँ आज जो मेरे क्षेत्र की हालत जर्जर हो रखी है सफाई के मामले में, हर जगह बदबू आ रही है। अभी आप आगे जाओगे देखना कूड़े की गाड़ी रोड पे खड़ी हुई है। ये सबसे पहले मेरा अहम रोल रहेगा।
क्या आप विपक्षी होने के नाते कहीं आरोप प्रत्यारोप की राजनीति तो नहीं कर रहे?
नहीं, मेरा कोई पक्ष नहीं, कोई विपक्ष नहीं है, मैं एक सत्यता रख रहा हूँ, मेरा कोई भेदभाव नहीं है।
अब पवन जी, आप ये बताएंगे कि महिपाल सिंह नेता को कब से जानते हैं, इनकी वास्तविकता क्या है?
सर मैं क्लास पहले हूँ, साथ में भाई है मेरा बड़ा है, है जी, साथ में पढ़े हैं एक साथ।
ये समाज में साथ रहते हैं,
जी हाँ, साथ समाज में साथ देता पूरा, पूरे बस्ती का, पूरे लालकुआ का
अगर इनको टिकट मिला तो जीत है इनकी।
जीते रहेगी सर।
जी, मैं हमेशा यही देखता रहता हूँ कि सबके साथ देते हैं। अभी तो वो कोई नेता भी नहीं है, फिर भी मैं देखता हूँ कि वो नेता नहीं, एक भाई के तौर पर या बड़े भाई के तौर पर सबको देखते हैं।
जो भी है हर दिन दिन रात साथ रहते हैं और सबका सहयोग करते हैं।
महिपाल नेताजी संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं। महिपाल नेताजी हमारे संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं। महिपाल नेताजी संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं।